नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि UP Police Radio Operator के संपूर्ण सिलेबस के बारे में और एग्जाम पैटर्न क्या है, निगेटिव मार्किंग क्या है। कई लोगों का ये क्वेश्चन था कि sir UP police radio operator में निगेटिव मार्किंग कितनी है, तो आपके सारे डाउट को हम इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करने वाले हैं, तो आप वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहेंगे। आप चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर सिलेबस की बात की जाए तो आप जानते ही होंगे सिलेबस क्या है। तो सिलेबस में है Hindi, math, reasoning, GK GS। अब जीके जीएस में एक इम्पॉर्टेंट रोल क्या है, वो है साइंस। हिंदी जैसे आपके कांस्टेबल का एग्जाम है, सेम सिलेबस हिंदी में है 100 नंबर का, ठीक है। मैथ सेम टू सेम जैसे यूपी पुलिस कांस्टेबल का है वही सेम टू सेम रहने वाला है, 100 नंबर का भी है। रीजनिंग ये भी आपके 100 नंबर का है, लेकिन जनरल नॉलेज और साइंस ये दोनों मिला के आपके 100 नंबर के आएंगे। अब इसमें मेन रोल क्या है, कैसे आप अपनी तैयारी करें, तो दोस्तों हिंदी, मैथ, रीजनिंग जैसे कांस्टेबल की आपकी तैयारी चल रही है सेम वैसे चलने दीजिए, लेकिन जीके के जीएस में आपको क्या अलग से पढ़ना है, तो दोस्तों एक सामान्य विज्ञान की किताब ले लीजिए। लूसेंट में तो है ही, लेकिन एक अलग से सामान्य विज्ञान की किताब आती है, उसको आप ले लीजिए। क्योंकि अगर 40 क्वेश्चन मान लीजिए आ रहे हैं तो 40 क्वेश्चन में 25 क्वेश्चन आपके मात्र साइंस के होंगे, और साइंस में भी ज़्यादातर क्वेश्चन फिजिक्स के होंगे, क्योंकि radio operator का एग्जाम है, इसमें साइंस बैकग्राउंड के ही लड़के हैं। तो आप साइंस के क्वेश्चन को अगर आप टैकल कर लिए तो मान लीजिए ये सब तो सिमिलर है, जो कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं वही बच्चे इसमें भी बैठेंगे। तो हिंदी, मैथ, रीजनिंग सबका लगभग लगभग समान अंक मिलने वाला है, लेकिन जो अलग से साइंस की तैयारी कर लेगा वही सिलेक्ट होने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे। तो दोस्तों आप साइंस को ज़्यादा ध्यान दीजिए, साइंस को ज़्यादा पढ़िए। अगर बात करें हम निगेटिव मार्किंग की, तो अगर निगेटिव मार्किंग की बात करें तो दोस्तों निगेटिव मार्किंग इसमें है ही नहीं। बहुत लोगों का अफवाह है कि इसमें 1/4 की निगेटिव मार्किंग है, लेकिन निगेटिव मार्किंग नहीं है दोस्तों। हाँ, इसमें क्या है जो कि आप ऑफिशियल नोटिस में देख सकते हैं, सब में आपको 50% अंक लाने हैं, सब में 50% क्वालिफाई है। जैसे पहले यूपीएसआई का होता था 50%, अब हो गया 35%, लेकिन इसमें 50% अंक लाना अनिवार्य है। जैसे कि हिंदी में 100 नंबर का है आपका, तो आपको 50 नंबर लाने ही है, तभी आपके क्वेश्चन पेपर चेक होंगे, ठीक है। 100 नंबर में 50 नंबर लाना अनिवार्य है प्रत्येक सब्जेक्ट में, निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। एग्जाम पैटर्न की बात की जाए तो एग्जाम पैटर्न है आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, 4 सब्जेक्ट होंगे 100-100 नंबर के, टोटल होंगे 400 नंबर, और इन्हीं 400 में से आपका कट ऑफ बनेगा। और ये मान के चलिए कि 300 प्लस कट ऑफ जाने वाला है, 300 से नीचे कट ऑफ जाने के बहुत कम चांसेस हैं, 300 प्लस ही कट ऑफ जाएगा, चूँकि दो साल बाद वैकेंसी आ रही है। और बहुत लड़के हैं जो साइंस बैकग्राउंड के हैं और साइंस बैकग्राउंड वालों का मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस में जो साइंस का पोर्शन है वो अच्छा होता ही है। मान लीजिए हिंदी में तो लगभग जितने भी हैं सबका एवरेज से ऊपर ही स्कोर होगा, लेकिन मैथ, रीजनिंग और साइंस साइंस बैकग्राउंड का अच्छा होगा। तो आप हल्के में मत लीजिएगा एग्जाम को, 300 प्लस स्कोर करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों सिलेबस के बारे में भी हम जानिए। एग्जाम पैटर्न कंप्यूटर बेस्ड होगा, ऑब्जेक्टिव होगा और निगेटिव मार्किंग को बता दिया गया। हमारे ख्याल से आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और जनवरी के लास्ट वीक में आपका एग्जाम संभावित है कि जनवरी के लास्ट वीक में हो जाए, और हो सकता है कि फरवरी तक भी जा सकता है, इसके बारे में भी कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन बाकी के जो एग्ज़ाम से रिलेटेड आपके क्वेरी थे वो क्लियर करा दिया गया। इसी तरीके से और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।